Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, ज़्यादातर लोगों को लगता है कि motorcycle में gearbox से motorcycle के पीछे चक्के तक पावर को ट्रांसमिट करने के लिए सिर्फ और सिर्फ चेन ड्राइव का यूज़ किया जाता है, जबकि ऐसा नहीं है। motorcycle में चेन ड्राइव के साथ ही साथ Belt drive और shaft drive system का भी यूज़ किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम डिटेल में इन तीनों ही टाइप के drive system के बारे में जानेंगे और ये जानेंगे कि कौन से drive system का क्या एडवांटेज होता है, क्या डिसएडवांटेज होता है और क्यों ज़्यादातर motorcycle में chain drive system का यूज़ किया जाता है। तो वीडियो को पूरा देखें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दे और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग Belt drive system की बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, Belt drive सेटअप में दो पुली का यूज़ किया जाता है। एक पुली motorcycle के gearbox के आउटर shaft के साथ कनेक्टेड होता है और ये पुली कहलाता है ड्राइविंग पुली। वहीं जो दूसरा पुली होता है वो motorcycle के पीछे के चक्के के साथ कनेक्टेड होता है और ये पुली कहलाता है driven pulley. और इन दोनों ही पुली के आउटर सरफेस में ग्रूव्स या फिर कह सकते हैं हम लोग टिथ कटा हुआ होता है। अब ये दोनों ही पुली आपस में belt के हेल्प से कनेक्टेड होता है और ये जो belt होता है इसके इनर सरफेस में ग्रूव्स या फिर टिथ कटा हुआ होता है और belt का इनर सरफेस पुली के आउटर सरफेस के साथ मेज्ड होता है। अब फ्रेंड्स देखिए, जो हमारा belt का यूज़ किया जाता है Belt drive system में, वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग synthetic मटेरियल का बना हुआ होता है, जिसके वजह से belt का लाइफ बहुत ही ज़्यादा होता है। अराउंड एक लाख किलोमीटर belt का लाइफ होता है। अब एक तरफ जहां chain drive system में जो चेन होता है उसको हम लोग को बार बार लुब्रिकेट करना पड़ता है, टाइट करना पड़ता है, क्लीन करना पड़ता है, वहीं दूसरी तरफ ये जो Belt drive system है उसका रेगुलर मेंटेनेंस का ज़रूरत नहीं होता है, ना ही लुब्रिकेशन का ज़रूरत होता है। Belt drive जो है वो स्मूथली रन करता है, चेन ड्राइव के मुकाबले बहुत ही कम जर्क प्रोड्यूस करता है और चेन ड्राइव के मुकाबले जो Belt drive system होता है वो बहुत ही ज़्यादा कह सकता है नॉइस फ्रेंडली होता है, बहुत ही कम साउंड भी प्रोड्यूस करता है, साइलेंट इसका फीचर होता है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे एक सवाल है कि अगर Belt drive का इतना ज़्यादा advantages है तो फिर चेन ड्राइव को ज़्यादा क्यों यूज़ किया जाता है, Belt drive को ज़्यादा क्यों यूज़ नहीं किया जाता है। तो फ्रेंड्स मैं आपको अब इसके disadvantages के बारे में बताता हूँ। देखिए, सबसे पहले तो जो Belt drive सेटअप होता है उसका कॉस्ट बहुत ही ज़्यादा होता है as compare to chain drive, तो कॉस्ट ज़्यादा होता है। दूसरा, जहाँ जिन motorcycle में Belt drive का यूज़ किया जाता है पावर को ट्रांसमिट करने के लिए, वहाँ पे जो पावर का लॉस होता है जब पावर को भेजा जाता है gearbox से पीछे के चक्के में, तो नौ से लेकर पंद्रह प्रतिशत तक पावर का लॉस होता है। Chain drive system में इतना ज़्यादा नहीं होता है, कितना होता है इसके बारे में आपको आगे बताऊंगा। तो दूसरा, पावर का लॉस हो जाता है। तीसरा, चूंकि हालांकि मानता हूं कि जो Belt drive system होता है वहां पे रेगुलर मेंटेनेंस का जरूरत नहीं होता है, लेकिन अगर एक बार कभी जो belt सिस्टम है अगर वो टूट जाए, belt टूट जाए, तो पूरा का पूरा सेटअप को चेंज करना पड़ता है, जिसमें बहुत सारे पैसे खर्च होते हैं। दूसरी तरफ चेन ड्राइव में अगर चेन टूट जाए तो हम लोग चेन को चेंज कर सकते हैं, अगर चेन का जो स्प्रॉकेट है वो ख़राब हो जाए तो स्प्रॉकेट को चेंज कर सकते हैं। तो ये सब फ़ायदे होते हैं chain drive system में। अब फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो belt drive system होता है उसको ज़्यादातर क्रूजिंग motorcycles में यूज़ किया जाता है, जैसे कि हार्ले डेविडसन स्पोर्टस्टर। इसके अलावा जो B M W F eight hundred G T जो bike होता है वहाँ पे भी belt drive system का यूज़ किया जाता है। फ्रेंड्स अब Shaft drive system की बात करते हैं तो फ्रेंड्स तीनों ही टाइप के ड्राइव सिस्टम में जो Shaft drive system होता है ये सबसे ज़्यादा महंगा होता है। लेकिन महंगा होने के साथ ही साथ इसका फ़ायदा ये है कि ये जो Shaft drive system होता है वो तीनों के मुकाबले सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट होता है। उसके अलावा जो Shaft drive system का रनिंग होता है वो सबके मुकाबले ज़्यादा स्मूथ भी होता है और इसके साथ ही जो Shaft drive system होता है वो मेंटेनेंस फ्री होता है, उसको बार बार मेंटेन नहीं करना पड़ता है। और इन जनरल जो Shaft drive system का लाइफ होता है वो आपके motorcycle के लाइफ के बराबर होता है, वो भी बिना किसी मेजर सर्विसिंग या मेंटेनेंस के। अब फ्रेंड्स अगर हम लोग Shaft drive system की सेटअप की बात करें तो यहाँ पे एक शाफ्ट का यूज किया जाता है। शाफ्ट का एक एंड यूनिवर्सल ज्वाइंट या फिर हम लोग बोल सकते हैं कपलिंग के हेल्प से gerabox के आउटर शाफ्ट के साथ कनेक्टेड होता है और उसी शाफ्ट का जो दूसरा एंड होता है वो motorcycle के पीछे चक्के के व्हील हब के साथ कनेक्टेड होता है। अब फ्रेंड्स होता ये है Shaft drive system में कि Shaft drive system के अंदर में ऑयल भरा हुआ होता है और ये ऑयल काम आता है शाफ्ट को लुब्रिकेट करने के लिए, ताकि शाफ्ट में कभी कोई जंग रस्टिंग वगैरह नहीं हो। इसके साथ ही जो सारा जो Shaft drive system होता है वो कम्प्लीटली सील्ड होता है ताकि बाहर से कोई भी पार्टिकल अंदर नहीं जाए और ये पूरी तरह से एक सील्ड ड्राइविंग सिस्टम होता है। इस वजह से भी जो Shaft drive system होता है उसको मेंटेनेंस का ज़रूरत नहीं होता है। फ्रेंड्स Shaft drive system बाकी के दो ड्राइव सिस्टम के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा भारी होता है, इसलिए इस drive system को एफिशिएंटली वर्क करने के लिए ज़्यादा टॉर्क का ज़रूरत होता है। इसलिए इस तरह के drive system को कम सीसी के motorcycle में नहीं यूज़ किया जाता है। इसके साथ ही कॉस्ट ज़्यादा होने की वजह से इन्हें सस्ते motorcycles में नहीं यूज़ किया जाता है। लेकिन ये जो Shaft drive system होता है वो बहुत ही तगड़ा होता है और भरोसेमंद होता है, इसलिए इसे ज़्यादातर उन motorcycles में यूज़ किया जाता है जो कि हम लोग एडवेंचर या फिर स्पोर्ट्स टूरिंग वगैरह पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। अब सवाल ये है कि अगर Shaft drive system इतना ज़्यादा तगड़ा और भरोसेमंद होता है तो सारे ही महंगे बाइक्स में इन्हें क्यों यूज़ नहीं किया जाता है। तो पहला पॉइंट तो ये है कि इसका जो वजन होता है ये पूरे सेटअप का, वो चेन ड्राइव और belt drive के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा होता है। और इस भारी वजन की वजह से क्या होता है कि motorcycle का जो पावर टू वेट रेशियो है वो कम हो जाता है। दूसरा पॉइंट ये इंपॉर्टेंट ये है कि जो हम लोग पावर का ट्रांसमिशन होता है इस तरह के ड्राइविंग सिस्टम में, यानी कि गियर बॉक्स से जो पावर जाता है motorcycle के पीछे चक्कर तक, तो 20 से लेकर 25% तक पावर का लॉस होता है, जो कि बाकी के दो ड्राइविंग सिस्टम के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा है। तो यहाँ पे क्या होता है कि फ्यूल की एफिशिएंसी बहुत ही कम हो जाती है, तो इस वजह से भी इसे हर तरह के motorcycle में यूज़ नहीं किया जाता है।
Shaft drive system को Yamaha F J R thirteen hundred, Kawasaki Z thirteen hundred, B M W R twelve hundred G S, इन सारे ही motorcycles में यूज़ किया जाता है। फ्रेंड्स, अब chain drive system की बात करते हैं तो तीनों ही टाइप के ड्राइव सिस्टम में ये जो chain drive system होता है वो motorcycle में यूज़ किया जाने वाला सबसे पुराना ड्राइव सिस्टम है। अगर हम लोग इसके सेटअप की बात करें तो यहाँ पे दो चेन स्प्रॉकेट का यूज़ किया जाता है। जो पहला स्प्रॉकेट होता है वो motorcycle के gearbox के आउटर shaft के साथ कनेक्टेड होता है और ये ड्राइविंग स्प्रॉकेट कहलाता है। जो दूसरा स्प्रॉकेट होता है वो motorcycle के पीछे चक्के के व्हील जो हब होता है उसके साथ कनेक्टेड होता है और ये ड्रिवन स्प्रॉकेट कहलाता है। इन दोनों ही स्प्रॉकेट के जो आउटर सरफेस होता है वहाँ पे टिथ कटा हुआ होता है और ये जो दोनों स्प्रॉकेट होता है वो चेन के साथ कनेक्टेड होता है। अब फ्रेंड्स, चेन का एक टेंडेंसी होता है कि टाइम के साथ जब इसे लगातार यूज किया जाता है तो जो चेन का लेंथ है वो बढ़ जाता है, इसलिए चेन को बार बार टाइट करना पड़ता है। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको हर एक 500 से 700 किलोमीटर में चेन के लेंथ को ज़रूर चेक कर लेना चाहिए। इसके साथ मोस्टली जो chain drive system होता है वो ओपन होता है, जिससे क्या होता है कि हर 500 से 700 किलोमीटर में चेन को क्लीन और लुब्रिकेट करना जरूरी होता है। इसके साथ ही फ्रेंड जो chain drive system होता है वो बाकी के दो ड्राइव सिस्टम के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा नॉइजी होता है, खास करके जब अगर चेन ढीला हो जाए तो वहाँ से बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आता है। इसके साथ ही जो chain drive system होता है उसका लाइफ बाकी के दोनों के मुकाबले बहुत ही कम होता है। अराउंड 15,000 से लेकर 25,000 किलोमीटर तक चेन ड्राइव का जो होता है वो लाइफ होता है। अब सवाल यह है कि अगर इतनी ज़्यादा खामियां हैं chain drive system में तो ज़्यादातर इन्हें क्यों यूज़ किया जाता है। सबसे पहला तो कॉस्ट, कॉस्ट बाकी के दोनों के मुकाबले कम होता है। दूसरा, इनका वेट जो होता है वो बहुत ही कम होता है, ये हल्के होते हैं, जिसके वजह से जो chain drive system की वजह से जो motorcycle का पावर टू वेट रेशियो है वो बढ़ जाता है। और तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न जो है chain drive system को ज़्यादातर motorcycle में यूज़ करने का, वो है कि जब चेन ड्राइव के हेल्प से gearbox से motorcycle के पीछे चक्के को पावर भेजा जाता है तो उस टाइम सिर्फ और सिर्फ एक परसेंट से लेकर चार प्रतिशत तक ही पावर का लॉस होता है, जो कि बाकी के दोनों ड्राइव सिस्टम के मुकाबले बहुत ही कम है। और यही वजह है कि आपको ज़्यादातर motorcycle में chain drive system को ही देखने को मिलेगा, जैसे कि पल्सर, अपाची, साइन, प्लेटिना, स्प्लेंडर, जितने भी bike ले लो आप, सब में chain drive system का ही यूज़ किया जाता है। फ्रेंड्स, I am sure आज की इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप chain drive, belt drive और shaft drive system के बारे में अच्छी तरह से और पूरी तरह से जान गए होंगे। तो वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.